हाय गाइस, आज हम बहुत ही आसानी से बनने वाला महाराष्ट्रियन मट्ठा बनाएँगे। मसालेदार खाना खाने के बाद डाइजेशन के लिए इसे सर्व किया जाता है। इसे शादियों में तो ज़रूर बनाया जाता है। आज हम बिल्कुल हलवाई स्टाइल मट्ठा बनाएँगे, जैसे कि इसमें हम बूंदी भी यूज़ करेंगे। साथ ही में हम पहले स्पेशली mattha masala बनाएँगे। इस मसाला से अपना मट्ठा बिल्कुल परफेक्ट बनेगा, जो कि सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं अपने मट्ठा मसाले के साथ स्पेशल मट्ठा की रेसिपी। आपका स्वागत है अपने YouTube channel Vaishali Indians recipe में। तो चलिए सबसे पहले हम mattha masala बनाएँगे। उसके लिए यहाँ पे हमने एक पैन लिया है, इसे हमने गैस पे चढ़ा दिया है और गैस की फ्लेम लो कर दी है। इसमें हम दो चम्मच साबुत धनिया डालेंगे, दो चम्मच जीरा डालेंगे, ये बीस पच्चीस काली मिर्च डालेंगे, दो बड़े चम्मच सौंफ डालेंगे। ये सौंफ डालने की वजह से इसका फ्लेवर और भी बढ़ जाता है। इन सभी मसालों को हम इस तरह से चलाते हुए लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। इस मसाले से अपना मट्ठा बहुत ही बढ़िया बनने वाला है। इस मसाला के अलग से फ्लेवर की वजह से सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। अब ये सभी मसाले लो फ्लेम पर बस दो मिनट में अच्छे से रोस्ट हो गए हैं और इन मसालों की खुशबू भी बढ़िया आने लगी है। इसी स्टेज पे हम गैस बंद कर देंगे। इसमें हम एक चम्मच अजवाइन डालेंगे। अभी भी ये मसाले काफ़ी गर्म हैं, इसमें ये अजवाइन रोस्ट हो जाएँगी। इसे थोड़ा चला लेंगे। इस अजवाइन को हमें पहले इन मसालों के साथ नहीं डालना है, नहीं तो ये जल जाएँगी। ये सभी मसाले अच्छे से रोस्ट हो गए। इन्हें हम ठंडा होने के लिए इस बाउल में निकाल लेंगे। यहाँ पे हमने एक मिक्सी का जार लिया है, इसमें हम अपना मसाला डालेंगे। ये पूरी तरह से ठंडा हो गया है। इस मसाला की हमें फाइन पाउडर बना लेनी है। उससे पहले हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। दो चम्मच सूंठ पाउडर डालेंगे, एक चम्मच काला नमक डालेंगे, एक चम्मच पुदीना पाउडर डालेंगे, एक चम्मच सफ़ेद नमक डालेंगे, एक बड़ा चम्मच नींबू सत्व डालेंगे, एक बड़ा चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे, एक चम्मच सफ़ेद मिरे पाउडर डालेंगे, एक सौ ग्राम चीनी डालेंगे। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप मट्ठा बनाते वक्त और भी चीनी डाल सकते हैं। बढ़िया फ्लेवर के लिए लास्ट में हम इसमें एक चम्मच हींग डालेंगे। इन सभी मसालों को हम फाइन पीस लेंगे, इसकी फाइन पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, इसे हमने अच्छे से फाइन पीस लिया है। अपने इस mattha masala को हम छलनी से छान लेंगे ताकि इसमें चीनी वगैरह का कोई बारीक पार्ट हो तो ऊपर इस छलनी में आ जाएँगे और नीचे अपना फाइन mattha masala पाउडर तैयार हो जाएगा। इस स्पून को इस छलनी में इस तरह से चलाते हुए इस मसाला को हम छान लेंगे। तो ये देखिए, इस छलनी में कैसे मसाले के बारीक पार्ट ऊपर आ गए हैं। ये अपने mattha masala की फाइन पाउडर बनकर तैयार हो गई है। ये अपना फाइन पिसा हुआ mattha masala पूरी तरह से तैयार है। ये मसाला पाउडर मट्ठे में डालते ही बहुत ही जल्द बहुत ही अच्छे से घुल मिल जाएँगी।
जब हम इस मसाला पाउडर को मट्ठे में डालेंगे तो कोई जान भी नहीं पाएगा कि हमने इस मट्ठे में कौन सा मसाला डाला है। इस मसाला पाउडर को मट्ठे में डालने के बाद और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही बढ़िया यूनिक डिफरेंट स्टाइल का मट्ठा बनकर तैयार हो जाएगा। जो भी एक बार इस mattha masala को पिएगा, आपकी तारीफ़ तो ज़रूर करेंगा ही। तो चलिए हम फटाफट से अपना मट्ठा बनाएँगे और इस mattha masala पाउडर को मट्ठे में कब और कितना डालना है वो भी देखेंगे। अपना मट्ठा बनाने के लिए यहाँ पे हमने ये आधा लीटर दही लिया है। इस दही को हमने घर पे ही जमाया है। ये मट्ठा बनाने के लिए हमें इस तरह का गाढ़ा और फ्रेश दही लेना है। यहाँ पे हमें खट्टा दही बिल्कुल भी नहीं लेना है, नहीं तो ये मट्ठा अच्छा नहीं बनेगा। यहाँ पे हमने ये मट्ठा बनाने के लिए ये बड़ा बर्तन लिया है। इस दही को इस बड़े बर्तन में हम ट्रांसफ़र कर देंगे। मटरी लेंगे और इस दही को मटरी से अच्छे से फेंट लेंगे। आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी बना सकते हैं, पर मिक्सी में थोड़ा सा पतला और दरदरा सा होता है। पर इस मटरी की वजह से इसका स्टेचर बहुत ही बढ़िया आता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसे यूनिक डिफरेंस वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ये मट्ठा बनाने के लिए जितना हमने दही लिया है, उतना ही हमें पानी लेना है। जिस बर्तन में हमने दही लिया था, उसी बर्तन में हम उतना ही पानी लेंगे। ये पानी इस दही में हम ऐड करेंगे और इस मटरी से इसे अच्छे से फेंट लेंगे। एक बात का खास ध्यान रखना है कि ये मट्ठा बनाते वक्त जितना हमने दही लिया है, उतना ही हमें पानी लेना है। इससे क्या होता है ना कि ये मट्ठा ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा बनता है, बिल्कुल परफेक्ट मट्ठा बनकर तैयार हो जाता है। आप देख सकते हैं इसे अच्छे से फेंटने की वजह से इस पर कैसा झाग आ रहा है। हमने जो mattha masala पाउडर बनाकर रखी है, इसमें हम अपने हिसाब से एक ग्लास के लिए एक चम्मच mattha masala पाउडर डालेंगे, यानी इसमें हम पाँच चम्मच mattha masala पाउडर डालेंगे। इस मसाला पाउडर को इस मट्ठे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बार इस तरीके से आप ये मट्ठा ज़रूर बनाकर देखिएगा, आपको इतना पसंद आएगा कि आप इसी तरह का मट्ठा बनाकर बार बार पीना पसंद करेंगे। और ये जो हमने mattha masala पाउडर बनाई है, इसे हम एयर टाइट कंटेनर में पूरा एक साल के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। गर्मियों के मौसम में इस मसाला पाउडर को यूज़ करते हुए इस तरह का मट्ठा बनाकर मन चाहे तब हम इसे इंजॉय कर सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया ऐड करेंगे। इसमें हमें थोड़ी सी बूंदी ऐड करेंगे। ये बूंदी हमने घर पे ही बनाई है। इस बूंदी को भी इस मट्ठे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे अपना मट्ठा पूरी तरह से बनकर रेडी है। इसमें और भी कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। ये बिल्कुल परफेक्ट मट्ठा बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए हम अपने मट्ठा को ग्लास में सर्व करेंगे। यहाँ पे हमने चार ग्लास लिए हैं। इन चारों ग्लास में हम अपना मट्ठा डालेंगे।
तो ये देखिए, यहाँ पे हमने चारों ग्लास अपने इस मट्ठे से अच्छे से भर लिए है। ये हमने और एक ग्लास लिया है, इसमें भी हम अपना मट्ठा डालेंगे। ये हमने कुछ आइस क्यूब लिए हैं, इन सभी ग्लास में हम आइस क्यूब डालेंगे। तो ये देखिए, बहुत ही बढ़िया यूनिक डिफरेंट स्टाइल का मट्ठा बनकर तैयार है। तो आप भी इस मट्ठा मसाले के साथ इस तरह का ये मट्ठा ज़रूर बनाकर देखिए, आपको बहुत ही पसंद आएगा। और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि मट्ठा मसाले के साथ आपका मट्ठा भी कैसे बना। तो चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video. Bye.